Visits का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Visits जो है वो विजिट का प्लूरल होता है, यानी कि एक से ज़्यादा विजिट को हम Visits कहते हैं। और विजिट का अर्थ होता है भेंट, मुआयना, भ्रमण, मुलाकात, निरीक्षण, जांच या दौरा। तो एक से ज़्यादा भेंटों, मुआयनों, भ्रमणों या दौरों को हम Visits कह सकते हैं। इसके अलावा इसका वर्ब के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता है। तो वर्ब के रूप में विजिट का इस्तेमाल जब हम प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में ही, she, it या सिंगुलर थर्ड पर्सन के साथ करते हैं तो रूल के अकॉर्डिंग इसके साथ एस लगाते हैं, जिससे Visits बनता है। और Visits का अर्थ होता है कि विजिट करता है या करती है। और विजिट करने का अर्थ होता है दौरा या दौरा करना, जाना, आना, देखने जाना, घूमने आना, मिलना, सैर करना, मिलने जाना, निरीक्षण करना, भेंट करना या दंडित करना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि उसने कभी-कभार लंदन का दौरा किया तो आप कहेंगे he made occasional visits to London. He made occasional visits to London. या अगर आप ये कहना चाहें कि वह महीने में एक या दो बार पेरिस जाते हैं तो आप कहेंगे he visits Paris once or twice a month. He visits Paris once or twice a month.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।